नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने पसंदीदा channel S R J tech world पर। और दोस्तों आप देख रहे हैं टेकनाउ का ये लेटेस्ट एपिसोड। दोस्तों आज के इस एपिसोड में मैं आपको खबर देने वाला हूं OnePlus Nord के बारे में। अब आप पूछेंगे आखिर इसमें क्या खबर आने वाली है, तो दोस्तों बहुत जल्द यहाँ पर इंटरनेट पर आपको देखने को मिल जाएगा one plus Nord N ten five G और साथ में एक और मॉडल मिलेगा OnePlus की तरफ से जिसका नाम रहता है one plus Nord N hundred. तो दोस्तों ये दो फोन लॉन्च होने वाले हैं अभी कुछ ही दिनों में, जहां पर इसकी डिजाइन स्पेसिफिकेशंस को लेकर काफी सारे लीक्स इंटरनेट पर अवेलेबल हैं और बहुत जल्द ये आपको अवेलेबल भी होगा क्योंकि अदर कंट्रीज में ये अवेलेबल हो चुका है। तो जानेंगे इसकी पूरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में। अगर आपका मोबाइल फोन के मामले में बजट थोड़ा सा कम है और अगर आप OnePlus में जाना चाहते हैं तो ये दोनों फोन आपके लिए बजट में रहकर बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि दो मॉडल यहाँ पर लॉन्च हो रहे हैं, जिसका नाम रहता है एक का one plus Nord N ten five G और दूसरा रहता है N hundred. तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर फाइव जी वाले के बारे में, जो आपको पता ही चल गया होगा कि फाइव जी नाम में लगा हुआ है, तो यहाँ पर फाइव जी ये फ़ोन तो होएगा ही होएगा और कहीं ना कहीं इसकी कीमत थोड़ी सी ज़्यादा होगी। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑक्सीजन ओ एस पर यह फ़ोन देखने को मिल जाएगा, जो कि OnePlus की एक पहचान सी बन चुका है। नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा यहाँ पर, six point four nine inches की यहाँ पर आपको फुल एच डी प्लस की डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और स्नैपड्रैगन छह सौ नब्बे फाइव जी चिपसेट पर ये काम करेगा। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इंटरनेट पर मिल जाएगी, मैं लिंक भी दे दूंगा। और साथ ही यहाँ पर आपको अदर वेरिएंट्स भी देखने को मिलेंगे और जो कैमरा यहाँ पर देखने को मिलेगा, यहाँ पर प्राइमरी कैमरा आपका 64 मेगापिक्सल का होगा। अगर हम सीधे सीधे फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे क्वाड कैमरा सेटअप, जहाँ पर अदर कैमराज आपके eight plus two plus two megapixel के होंगे। बैटरी की अगर बात करी जाए तो तिरालीस सौ एम एच की बैटरी होगी और स्टोरेज के बारे में मैंने बताया आपको अलग अलग वेरिएंट मिलेंगे, तो यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी एट जी बी का वेरिएंट भी देखने को मिलेगा। सेल्फी कैमरा यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का होगा। तो आखिर इसमें खास क्या रहता है, पिछले अगर हम बात करें मॉडल्स की तो वहाँ से क्या डिफरेंसेस आने वाले हैं, तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि जो एक बड़ा डिफरेंस आएगा वो आएगा फाइव जी का, क्योंकि ये मॉडल आपका फाइव जी मिलता है। साथ ही साथ आप OnePlus अगर यूज़र हैं तो आपको पता होगा कि यहाँ पर प्रीमियम क्वालिटी स्मार्टफोन मिल जाता है, लेकिन कीमत भी यहाँ पर काफ़ी मायने रखेगी। अगर हम इस फाइव जी वाले की बात करते हैं तो जिसकी अदर कंट्रीज़ में फिलहाल कीमत को अगर हम रुपीज़ में कन्वर्ट करेंगे तो लगभग बत्तीस हज़ार रुपये के आसपास बैठ रही है। तो कहीं ना कहीं ये मान के चलिए कि अगर आप नॉर्ड देखेंगे तो आपको सेल में काफ़ी सस्ता मिल जाएगा, लेकिन अगर आप फाइव जी वेरिएंट इसका ट्राई करना चाहते हैं तो ये आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा अभी ज़्यादा है, लेकिन बाद में हो सकता है कम आपको देखने को मिले, या फिर इंडियन मार्केट में जब आएगा तो इसकी कीमत हो सकता है अलग हो। अगले फ़ोन की बात करते हैं जो कि आपका थोड़ा सा बजट में रहकर होगा। तो यहाँ पर पहले कीमत की बात कर लेते हैं कि भाई कीमत क्या होने वाली है। तो यहाँ पर अगर हम इसकी कीमत देखें जो कि N हंड्रेड नाम से आपका निकल रहा है, नॉर्ड N हंड्रेड नाम से, तो यहाँ पर इसकी कीमत लगभग होने वाली है आपकी सत्रह से अट्ठारह हज़ार रुपए के आसपास की, जो अपने आप में एक बड़ी बात होगी। यानी कि सत्रह अट्ठारह हज़ार में अगर आपको OnePlus देखने को मिल रहा है, हालांकि ये फ़ोन फाइव जी नहीं होगा, लेकिन इसके अलावा मैं अगर बात करूँ यहाँ पर अदर कॉन्फ़िगरेशंस की तो काफ़ी बेहतर देखने को मिलेंगी। तो ये फ़ोन भी बहुत जल्द मार्केट में आ सकता है। तो इसकी अगर स्पेसिफिकेशंस देखी जाए तो 6.52 इंचेस की यहाँ पर डिस्प्ले है, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, 13 प्लस टू प्लस टू मेगापिक्सल के कैमराज हैं। हालांकि कैमरा यहाँ पर एवरेज ग्रेड में आ जाता है कहीं ना कहीं। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है जो कि थोड़ा सा बेहतर रहेगा आपके लिए। सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज मिलता है और फोर जी बी की रैम वाला वेरिएंट यहाँ पर अवेलेबल है। तो ये फ़ोन आपको मिल जाएगा जिसका नाम रहता है OnePlus N100, जो कि आपका फिलहाल अभी फोर जी वेरिएंट में अवेलेबल है। यहाँ पर भी आपको पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जहाँ पर आपको साइड में एक छोटा सा एक होल दे रखा होता है जहाँ पर आपका सेल्फी कैमरा, कैमरा रहेगा। प्रोसेसर की बात करें यहाँ पर आपको तो स्नैपड्रैगन 460 प्रोसेसर देखने को मिलता है। गेमिंग वगैरह के लिए ठीक है, लेकिन और बेहतर हो सकता था। हालांकि यहाँ पर अब ये तो पता चलेगा कि क्या होने वाला है जब फ़ोन आएगा तभी। और रिफ्रेश रेट की अगर बात करें तो डिस्प्ले यहाँ पर सिक्सटी हर्ट्ज़ के साथ आती है, यानी कि स्टैंडर्ड डिस्प्ले ही एक तरीके से। तो आप ये मान के चल सकते हैं कि यहाँ पर अगर आप बहुत सारे अदर ब्रांड्स में देखेंगे तो इसी रेंज में जो आपको फ़ोन देखने को मिलते हैं, जो कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिलती है, तो OnePlus भी ट्राई कर रहा है कि जो ये वाली रेंज है आपकी पंद्रह से लेकर बीस हज़ार तक की, तो उसको कैप्चर करने के लिए उसने एक एवरेज फीचर्स वाला एवरेज बजट फ़ोन लॉन्च करा, करने की कोशिश कर रहा है। तो ये हो सकता है बहुत ज़्यादा आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिले। आपको पूरे फीचर्स की जानकारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी, वहां से जाकर आप उसे चेक कर सकते हैं। ये फ़ोन आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे या नहीं ये तो आप ही मुझे कमेंट करके बताएंगे, लेकिन फिलहाल अगर मैं बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि OnePlus आपको बेहतरीन क्वालिटी ऑफर करता है एक बजट में रहकर, तो ये आपके लिए बेहतरीन ही होगा। तो आप भी मुझे अपने कमेंट्स बता सकते हैं कमेंट करके कि आपको क्या लगता है इस फोन के बारे में। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्दी आपसे मिलते हैं कुछ बेहतरीन वीडियोस के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो फटाफट इसे लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं आपको कुछ बेहतरीन वीडियोस के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।